Occident का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Occident का अर्थ होता है पश्चिम या पाश्चात्य, यानी कि यूरोप और अमेरिका के देशों को जैसे हम पश्चिमी देश कहते हैं, तो उसी तरीके से पश्चिम या पश्चिमी देशों को या पश्चिम को Occident कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि चालक दल को पश्चिम के लिए रवाना किया, तो आप कहेंगे the crew set sail for the Occident, the crew set sail for the Occident. या अगर आप ये कहना चाहें कि मैं पाश्चात्य संगीत और संस्कृति का दीवाना हूँ, तो आप कहेंगे I am crazy about Occident music and culture, I am crazy about Occident music and culture. या अगर आप ये कहना चाहें कि शुद्ध काव्य सिद्धांत की शुरुआत पश्चिम में हुई थी, तो आप कहेंगे pure poetry theory was made a start in the Occident.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।